परिचए बीज गनत गनत की वह शाखा है जिसमें संख्याओं के स्थान पर अक्षर होते हैं संख्याओं अचर होती हैं उपयोग किये जाने वाले अक्षर चर कहलाते हैं व्यन्जक चर व अचर के साथ साथ अंकिय संकारकों का संयोजन होता है जब दो व्यन्जकों को एक साथ समिकृत किया जाता है तो हमें एक समिकरण प्राप्त होता है कुछ समिकरण सभी मानों के लिए सत्य होते हैं और ऐसे समिकरण सर्वसमिकाएं कहलाते हैं उद्देश इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे बीजीय व्यंजकों की पहचान करना किसी बहुपद की घात को हल करना एक पदों, दुपदों और बहुपदों को हल करना सजातिय व विजातिय पदों की पहचान करना बीजीय व्यन्जकों के योग, व्यवकलन और गुणन वाले सवालों को करना सर्वसम्मिका व्मानक सर्वसम्मिकाओं का वरणन करना व्यन्जक क्या है? एक चौकलेट का मूल्य पाँच रुपए है और एक पेन का मूल्य दस रुपए है इस सवाल को हल करने के लिए हम एक वियंजक बनाते हैं एक पेन का मूल्य X रुपए है, एक चॉकलेट का मूल्य Y रुपए है, तीन पेन का मूल्य 3X है, तीन चॉकलेट का मूल्य 3Y है, दस पेन का मूल्य 10X, कुल मूल्य, बराबर 3X जमा 10Y है, जोकी गणना करने पर बराबर होगा 115 के संख्या रेखा और व्यन्जक मान लें व्यन्जक X जमा 4 है मान लिया चर X संख्या रेखा पर X स्थिदी ग्रहन करता है चूंकि दिया गया व्यन्जक चर 4 धनात्मक मान ग्रहन करता है ए, X की दाई और 4 इकाई पर स्थान ग्रहन करता है यदि व्यन्जक X घटा 4 हो तो A की स्थिती X की बाई और होगी मान लें कि व्यन्जक 5X जमा 6 है मान लिया 4X संख्या रेखा पर X स्थिती ग्रहन करता है चुँकि दिये गए व्यन्जक का पहला पद 5X है 5X की स्थिती बिंदू D पर होगी मूल बिंदू से बिंदू D की दूरी बिंदू X की मूल बिंदू से दूरी की 5 गुना होगी इसलिए 5X जमा 6 के E की स्थिती D की दाई और 6 इकाई पर होगी बीजी व्यन्जक अचर स्थिर संख्यात्मक मान वाला प्रतीक अचर कहलाता है उधारन के लिए 3 घटा 5 9 भाग 7 P इत्यादी चर कोई प्रतीक या अक्षर जिसके अनेक संख्यात्मक मान हो चर कहलाता है उधारन के लिए किसी व्रित की परिधी बराबर C बराबर 2P आर जहां आर व्रित की त्रिज्या है 2P अचर है C और आर चर है चरों और अचरों का जमा, घटा, X और Y से जुड़ा हुआ संयोजन B.G. व्यंजक कहलाता है पद व्यंजक के जमा या घटा द्वारा अलग किये गए विभिन भाग व्यंजक के पद कहलाते है उधारन के लिए यह एक चार पद वाला व्यंजक है बहुपद ऐसा B.G. व्यंजक जिसके चरों में केवल गैर रनात्मक पूर्ण सांखित घातें यानि पावर होती है बहुपद कहलाता है उधारन के लिए एक यह एक चर X में बहुपद है दो यह दो चरों एक और वाय में बहुपद है तीन यह बहुपद नहीं है पाच बहुपद दो गैर रनात्मक पूर्णांक नहीं है चार यह बहुपद नहीं है रनात्मक आठ गैर रनात्मक पूरुनांक नहीं है बहुपद की कोट बहुपद में किसी पद की उच्चतम घात बहुपद की कोट कहलाती है कोट के आधार पर बहुपदों को रेखिय बहुपद द्विघातिय बहुपद, त्रिघातिय बहुपद, चतुर घातिय बहुपद इत्यादि में वर्गी कृत किया जाता है रेखिय बहुपद, कोटी एक वाला बहुपद, रेखिय बहुपद कहलाता है उदाहरण के लिए यहां x कोटी एक का है इसलिए यह रेखिये बहुपद है द्विघाती ये बहुपद कोटी दो वाला बहुपद द्विघाती ये बहुपद कहलाता है उदाहरण के लिए यहां x कोटी दो का है इसलिए यह द्विघाती ये बहुपद कहलाता है त्रिघातिय बहुपद कोटी तीन वाला बहुपद त्रिघातिय बहुपद कहलाता है उदाहरण के लिए यहाँ एक्स कोटी तीन का है इसलिए यह त्रिघातिय बहुपद है चतुर घातिय बहुपद कोटी चार वाला बहुपद चतुर घातिय बहुपद कहलाता है उधारण के लिए यहाँ X कोटी चार का है इसलिए यह चतुर घातिय बहुपद है तो यह अधिक चरों में बहुपद की कोटी यदि बहुपद में एक से अधिक चर है तो प्रत्य एक पद में चरों की घातों का योग किया जाता है और इस तरह प्राप्त उच्चतम योग को बहुपद की कोटी कहा जाता है उदाहरण के लिए यहां X और Y में कोटी 5 वाला बहुपद है एक पदी, द्विपदी और बहुपदी बहुपद के पदों की संख्या के आधार पर उन्हें एक पदी, द्विपदी, त्रिपदी और ऐसे ही टैश के रूप में वरगी कृत किया जाता है एक पद जब किसी बहुपद में एक पद होता है तो इसे एक पदी कहा जाता है उदहरन के लिए हैरी के पास साथ गुलाब हैं तो इसे साथ एक्स के रूप में निर्दिष्ट किया जाता है यहां साथ एक्स एक पदी है द्विपदी यदि किसी बहुपद में दो पद हैं तो इसे द्विपदी कहा जाता है उदहरन के लिए हैरी के पास नौ गुलाब हैं और पांच जली हैं तो हम इन्हें बीजी ये वियन जक नौ एक्स जमा पांच वाई के रूप में लिखते हैं एक्स गुलाब की संख्या निर्दिष्ट करता है और वाई जली की संख्या नौ एक्स जमा पांच वाई ऐसा बहुपद है जिसमें दो हैं त्रिपदी यदि किसी बहुपद में तीन पद होते हैं तो वह त्रिपदी कहलाता है उधारन के लिए हैरी के पास आठ गुलाब, छे जली और पांच चौकलेट हैं तो इसे बीजी ये वियन जक के रूप में आठ एक्स जमा छे वाई जमा पांच जेड लिखा जाता है यहां एक्स गुलाब की संख्या निर्दिष्ट करता है, वाई जली की संख्या निर्दिष्ट करता है, जेड चौकलेट की संख्या निर्दिष्ट करता है 8X जमा 6Y जमा 5Z एक त्रिपदी है जिसमें तीन पद है बहुपद सामान्य रूप से यदि किसी व्यंजक में एक या अधिक पद है जिसके गुणांक शूनी नहीं है तो वह बहुपद कहलाता है उदहरन 4X जमा 4XY जमा 17XZ स्क्वेर घटा 10Y स्क्वेर Z जमा 19 द्विपदी को त्रिपदी से गुणा करना इस गुणन में हमें त्रिपदी के सभी तीनों पदों को द्विपदी के दोनों पदों से गुणा करना होगा उदहरन सरल करें अतह सर्वसम्मिका सर्वसम्मिका क्या है इस सम्मिका पर विचार करें हम इसके दोनों पक्षों का मुल्यांकन करेंगे ए के किसी मान के लिए समिका माना ए बराबर दस ए बराबर दस के लिए समिका के दोनों पक्षों के मान बराबर है आईए अब ए बराबर माइनस एक लें ए बराबर माइनस एक के लिए दायापक्ष बराबर बायापक्ष हमने पाया कि ए के किसी भी मान के लिए दायापक्ष बराबर बायापक्ष ऐसी समिका जो इसके चर के किसी भी मान के लिए सत्य हो सर्वसमिका कहलाती है इसलिए समिकरण कोई समिकरण अपने चरों के कुछ निश्चित मानों के लिए सत्य होता है यह चर के सभी मानों के लिए सत्य नहीं होता है ए बराबर दस के लिए सत्य है लेकिन यह ए बराबर माइनस एक या ए बराबर शून्य इत्यादी के लिए सत्य नहीं है सारांज आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं जमा, घटा, X और Y से जुड़ा हुआ चरों व अचरों का संयोजन बीजी ये व्यंजक के रूप में जाना जाता है स्थिर संख्यात्मक मान वाले प्रतीक अचर कहलाता है कोई प्रतीक या अक्षर जिसके अनेक संख्यात्मक मान हों चर के रूप में जाना जाता है व्यंजक के निर्मान के लिए पदों को जोड़ा जाता है एक, दो, व तीन पदों वाले व्यंजक क्रमानुसार एक पदी द्विपदी व त्रिपदी कहलाते हैं ऐसा बीजी व्यंजक जिसके चरों में केवल गैर रनात्मक पून्ड संखित घातें यानि पावर होती हैं बहुपद कहलाता है समान पद समान चरों से निर्मित होते हैं और इन चरों की घातें समान होती है समान पदों के गुणांक समान हों यह जरूरी नहीं है बहुपद को जोड़ते समय समान पदों और असमान पदों को अलग-अलग विवस्थित करें और केवल समान पदों को जोड़ें यही नियम घटाने के लिए भी अपनाएं गुणन के लिए बहुपद के सभी पदों को दूसरे बहुपद के सभी पदों से गुणा किया जाता है